सास बहू के उपाय। सास बहू के बीच अच्छे संबंध कैसे बने? हिंदू धर्म शास्त्रों में पुत्र का बहुत महत्व है। पुत्र को अपने माता पिता, अपने पितरों को नरक से बचाने वाला कहा गया है। हर माता पिता की ये हार्दिक इच्छा होती है कि उनके योग्य और वंश का नाम रोशन करने वाला पुत्र हो, जिसके साथ वह अपना जीवन बिता सके। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में सुख शांति हो, लेकिन कई बार देखा जाता है कि परिवार में लड़के की शादी होने पर जब घर में बहू आती है तो परिवार के लोगों का उसके साथ सामंजस्य नहीं बैठ पाता है, घर में कलह होनी शुरू हो जाती है। आजकल शादी के बाद अलग रहने का चलन बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है। इससे माँ बाप जिन्होंने अपने पुत्र को बड़े ही लाड़ प्यार से पाला होता है की स्थिति बहुत ही विकट हो जाती है। पहले पुत्र को बुढ़ापे का सहारा कहा जाता था, अब पुत्र जब पढ़ लिख कर कुछ करने लायक होता है, बहुधा देखा जाता है कि शादी के बाद अपनी पूर्णतः अलग ही दुनिया बसा लेता है, या तो अलग हो जाता है या साथ रहकर भी ऐसी स्थिति हो जाती है कि अलगाव ही बना रहता है। इसके बहुत से कारण हो सकते हैं। शादी के बाद एक लड़की अपना सब कुछ छोड़कर एक नए घर, नए वातावरण में आती है। वहां पर उसे अपना सबसे नजदीकी अपना पति ही लगता है, जिसको वह अपना तन, मन, धन सब कुछ सौंप देती है। लेकिन उस घर में उसके पति के पहले से ही रिश्ते माता पिता, भाई भाभी, बहन बहनोई होते हैं, जिनके साथ वह लंबे समय से रह रहा होता है। इन रिश्तों से आपसी सामंजस्य बनाना बहू और परिवार के अन्य सदस्यों के लिए कई बार बहुत ही कठिन हो जाता है। इसके अतिरिक्त आजकल की संस्कृति, तेजी से बढ़ते टीवी, इंटरनेट के चलन, बढ़ते भौतिकवाद के कारण भी नवदंपत्ति अपनी एक अलग ही रूमानी दुनिया का सृजन कर लेते हैं, जिसके कारण भी कई बार टकराव होने लगता है। याद रखिए, साथ में रहने से परिवार और नवदंपत्ति दोनों को ही बहुत लाभ होते हैं। उस घर की आने वाली संतानें सुशिक्षित और सुसंस्कृत होती है। परिवार में आर्थिक, सामाजिक और मानसिक सुरक्षा रहती है। बड़ी से बड़ी मुश्किलें भी आसानी से हल हो जाती है। परिवार में टकराव, अनबन सबसे ज्यादा सास और बहू के बीच ही होती है, लेकिन इसका सबसे ज्यादा बुरा प्रभाव लड़के पर ही पड़ता है। यहाँ पर हम कुछ उपाय बता रहे हैं जिससे सास बहू के बीच कलह दूर रह सकती है। सास व बहू में आपसी संबंध में कटुता होने पर बहू या सास दोनों में कोई भी चांदी का चौकोर टुकड़ा अपने पास रखें और ईश्वर से अपनी सास बहू से संबंध अच्छे रहने की प्रार्थना करें। इससे दोनों के बीच में संबंध प्रगाढ़ होते हैं। सास या बहू में जो भी कोई संबंध सुधारने को इच्छुक हो, वह शुक्ल पक्ष के प्रथम बृहस्पतिवार से माथे पर हल्दी या केसर की बिंदी लगाना शुरू करें। सास ससुर का कमरा सदैव दक्षिण पश्चिम दिशा में ही होना चाहिए और बेटे बहू का कमरा पश्चिमी या दक्षिण दिशा में।
अगर बेटे बहू का रूम दक्षिण पश्चिम में होता है तो उनका सास ससुर से झगड़ा बना ही रहेगा, घर में आए दिन कलेश रहेगा। परिवार पर अपना नियंत्रण रखने के लिए इस दिशा में घर के बड़ों को ही रहना चाहिए। किचन कभी भी घर के ईशान कोण या मध्य में न हो, ये आपसी संबंधों के लिए बेहद घातक है। घर की रसोई आग्नेय कोण यानी उत्तर पूर्व में होनी चाहिए। रसोई गलत जगह में होने पर सास बहू के आपसी क्लेश, मनमुटाव बना ही रहेगा। अगर रसोई में दोष है तो उसके आग्नेय कोण में एक लाल रंग का बल्ब लगा दें। इसके अतिरिक्त अगर रसोई घर आग्नेय दिशा के स्थान पर किसी और दिशा में बनी हो तो उसकी दक्षिण और आग्नेय दिशा की दीवार को लाल रंग से रंग कर कर उसका दोष दूर किया जा सकता है। जिस घर की स्त्रियां बहू घर के वायव्य अर्थात उत्तर पश्चिम कोण में शयन निवास करती है, वह अपना अलग से घर बसाने के सपने देखने लगती है। इसलिए इस दिशा में नई दुल्हन को तो बिल्कुल भी नहीं रखे, अन्यथा उसका परिवार के साथ अलग होना तय है। वास्तुशास्त्र के नियम अनुसार दक्षिण पश्चिम कोण में सास को सोना चाहिए, उसके बाद बड़ी बहू को पश्चिम दिशा में और उससे छोटी बहू को पूर्व दिशा में शयन करना चाहिए। इससे घर की स्त्रियों में प्रेम बना रहेगा। सास बहू में कलेश होने पर जो चाहता है कि आपसी रिश्ते सुधरे, उसे गले में चांदी के चैन धारण करनी चाहिए और ये भी ध्यान रहे कि कभी किसी से भी कोई सफेद वस्तु न लें। मंगलवार को सूजी का हलवा बनाकर उसको मंदिर से बाहर बैठे गरीबों में स्वयं बांटना चाहिए। अगर घर में सास बहू में सदैव कलह रहती हो तो घर के मुख्य द्वार पर बाहर की ओर श्वेत आग, सफेद आग के गणेश लगाए, इससे घर में सुख शांति बनी रहेगी। घर में सुख शांति के लिए बहू को चाहिए कि सूर्योदय से पहले घर में झाड़ू लगाकर कचड़े को घर से बाहर फेंके। ये किसी काम वाली बाई से भी करा सकते हैं। गृहस्थ जीवन में पत्नी को हमेशा पति के बाएं और ही शयन करना चाहिए, इससे पति और पत्नी के मध्य प्रेम बना रहता है। यदि किसी महिला की सास या ससुर उससे नाराज रहता हो तो वह महिला प्रतिदिन जल में गुड़ मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ्य दे तो उसकी ये समस्या दूर हो जाती है। यदि किसी परिवार में सास बहू में झगड़ा होता रहता हो तो बहू पूर्णिमा की रात में खीर बनाकर चंद्रमा की किरणों में रखे और फिर वह खीर अपनी सास को खिला दे। इससे सास बहू में बनने लगेगी। ये उपाय अगर बहू ना करे तो सास भी कर सकती है। कहते हैं जो सास अपनी बहू को अपनी बेटी मानती है, उसे अपनी बेटी की तरह ही लाड़ प्यार करती है, उसकी स्वयं की बेटी कभी दाम्पत्य जीवन सदैव सुख में रहता है। उससे देवता भी प्रसन्न रहते हैं, उसका और उस घर के बुजुर्गों का स्वास्थ्य ठीक बना रहता है। वह जीवन के अंतिम समय तक भी बिस्तर पर रोगी बनकर नहीं रहते हैं, अर्थात उनका शरीर उनका साथ देता है। इसी तरह जो बहू अपने सास ससुर की अपने माता पिता की तरह सेवा करती है, उसके स्वयं के माता पिता को कोई भी कष्ट नहीं उठाना पड़ता है। उनका बुढ़ापा बहुत आसानी से हंस खेल कर कट जाता है।
जो बहू अपने सास ससुर और ससुराल वालों के साथ मिलकर रहती है, उनका ध्यान रखती है, उनका दिल नहीं दुखाती है, अर्थात तो घर में प्रेम और हर्ष के बीज को लगाकर उसकी देखभाल करती है, उसे पौधे और वृक्ष का रूप देती है, उसके पति बच्चों पर कोई भी आकस्मिक विपदा नहीं आती है, उस परिवार में धन की कोई भी कमी नहीं होती है और उस स्त्री और उसके पति से रोग दूर दूर ही रहते हैं। उस परिवार के बच्चे भी उस प्रेम और सद्भाव के वृक्ष की छाव में बड़े होकर अपने माता पिता के आज्ञाकारी होते हैं, उनकी सेवा करते हैं, अंत तक उनके साथ रहते हैं और उन्हें कोई भी कष्ट नहीं होने देते हैं। शास्त्रों के अनुसार जब सुहागिन स्त्री का निधन होता है तो उसकी सास और उसकी सास की सास, वहां पर बहू के मायके से कोई भी नहीं होता है, उसे वैतरणी नदी, शास्त्रों के अनुसार वैतरणी नदी में बहुत भयानक जीव जंतु होते हैं जो मृतात्मा के शरीर को नोच नोच कर खाती है, से पार कराने के लिए आती है और उस समय उस बहू के सारे कर्म वहीं पर खुलकर सामने आते हैं। अगर बहू का व्यवहार अच्छा है तो वे अपनी सास और उनकी सास के साथ आसानी से वैतरणी को पार कर लेती है, अन्यथा उसे घोर कष्ट मिलते हैं। अत ये स्पष्ट है कि सास और बहू दोनों को ही आपस में मिलकर रहना चाहिए, एक दूसरे की कमियों को नहीं देखना चाहिए, गलतियां नहीं निकालनी चाहिए। अगर कोई परेशानी हो भी तो आपस में मिलकर या यहाँ पर बताए हुए उपायों को चुपचाप करते हुए संबंध अच्छे बनाकर रखना चाहिए। यदि सास और बहू में पटती नहीं है तो बहू सास को बारह लाल और बारह हरी कांच की चूड़ियां प्रसन्न मन से भेंट करें। इस उपाय से सास का मन बदल जाएगा और सास अपनी बहू की सहेली बन जाएगी। अगर बहू को सास की तरफ से समस्या है तो बहू सास से मधुर संबंध बनाने के लिए एक भोजपत्र पर लाल चंदन की स्याही से सास का नाम लिखकर उसे शहद में डिबोकर उसे रविवार को छोड़कर किसी भी दिन सूर्यास्त से पहले पीपल के पेड़ के नीचे गाड़ दें और पीपल देवता से अपनी सास से संबंध अच्छे हो जाने के लिए प्रार्थना करें। इस उपाय से आपकी सास आपकी तरफ प्रेम भाव रखने लगेगी। यदि किसी घर में सास बहू के बीच में झगड़ा बना रहता है तो बहू को माँ दुर्गा अथवा माँ गौरी को सुनहरी जरी वाली लाल साड़ी चढ़ाकर उसे अपनी सास को भेंट करना चाहिए। इससे दोनों के बीच संबंध मधुर होंगे। ये उपाय सास भी अपनी बहू से कर सकती है।